हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए, चुस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। भाई कब कौन से सितारे की गुड न्यूज़ आ जाए और कौन से सितारों के हाथों से प्रोजेक्ट निकलकर उनकी बैड न्यूज़ बन जाए। कई बार देखा जाता है ज़्यादा पॉपुलैरिटी भी कहीं ना कहीं सितारों पर भारी पड़ जाती है। भाई फैंस तो बहुत उम्मीद लगा लेते हैं, उनसे भी ज़्यादा उनके प्रोडक्शन उनसे उम्मीद लगा लेते हैं, लेकिन फिर जब शो का रिजल्ट सामने आता है तो कहीं ना कहीं उम्मीद टूटने लगती है और फिर कहें कि उम्मीद के साथ जो है स्टारों की पोजीशन भी कम हो जाती है। लेकिन अगर बात करें लविंग करेक्टर की तो Fahmaan Khan ने जो है इस हफ्ते टॉप टेन में अपनी जगह बना ली है। भले ही नंबर टेन की पोजीशन पे है, लेकिन कह सकते हैं कि इतने सारे शो है उनमें जो है सभी मेंबर कहीं ना कहीं अपनी कोशिश करते हैं टॉप टेन में अपनी जगह बनाने की, लेकिन Fahmaan Khan उर्फ रवि dharampatni में जो रोल निभा रहे हैं उन्होंने अपनी जगह टॉप टेन में बना ली है। लेकिन बात आती है कि भाई उनके शो की टीआरपी तो इतना अच्छा रिस्पॉन्स कर नहीं रही है, क्या एकता की वही घिसी पिटी स्टोरी देखने को मिलते हैं या फिर हम जो चाहते हैं वो हमें नहीं देखने को मिल रहा है। हम Fahmaan Khan और सुंबुल को देखना चाहते हैं। Fahmaan Khan और सुंबुल जब से जोड़ी अलग हुई है कहीं ना कहीं फैंस इस जोड़ी को मिस करते हैं और याद करते हैं कि ये जोड़ी हमें जल्दी ही देखने को मिल जाए। लेकिन यहाँ बात आती है Fahmaan Khan के रिलेटेड कौन सी आ गई है बुरी खबर। तो Fahmaan Khan एक मोस्ट पॉपुलर सेलिब्रिटीज़ में गिने जाते हैं क्योंकि उन्हें इमली से बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिली है। अगर उनकी पॉपुलैरिटी कहीं कम हो रही है तो आप समझ सकते हैं उनके हाथों से बड़े-बड़े प्रोजेक्ट भी जा सकते हैं या फिर उनके पास बड़े-बड़े प्रोजेक्ट आने में मुश्किल हो सकती है। तो न्यूज़ निकल कर आ रही है कि उनका जो dharampatni है आजकल अच्छा रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है। उसमें हाई वोल्टेज ड्रामा तक दिखा दिया, मरना जीना शादी, अब किडनैपिंग तक ड्रामा देखने को मिलेगा, लेकिन शो का रिस्पॉन्स बिल्कुल माइनस में चल रहा है। तो ऐसे में शो की टीआरपी अच्छी ना आने की वजह से शो पे खतरा आ चुका है। अब न्यूज़ आ रही है कि शशि मैम अपना नया शो ला रही है जिसका नाम जो है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर तो हिट लिस्ट में डला हुआ है। सितारे अभी सामने नहीं आए हैं, लेकिन शो की बात करें तो शो जल्दी ही लाने वाली है जो एक आईपीएस पे आधारित होगा। लेकिन यहाँ पे बात आती है कि उनका शो जो है dharampatni को रिप्लेस करेगा। ऐसे में जो है ये काफ़ी माइनस पॉइंट में जाएगा कि Fahmaan Khan का शो ज़्यादा बड़ा सफ़र नहीं कर सका और इस वजह से जैसे ही ऑफ एयर की न्यूज़ सामने आएगी या स्लॉट चेंज की, यकीन मानिए तुरंत जो है Fahmaan Khan के पॉइंट कम हो जाएंगे। अगर आप Fahmaan Khan को पसंद करते हैं तो उनके शो को जल्दी से जल्दी जो है ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए, ताकि हो सकता है कि उनका शो जो है काफ़ी बड़ा सफ़र करे। लेकिन जो फैंस है वो तो बिल्कुल अगेंस्ट है, क्योंकि सुंबुल को नया प्रोजेक्ट मिल रहा है, वो चाहते हैं फहमान भी उसके साथ नज़र आए। जब तक फहमान के पास dharampatni है तो वो नए प्रोजेक्ट में कैसे नज़र आ सकते हैं। जैसे कि अब सोशल मीडिया में न्यूज़ काफ़ी वायरल हो रही है कि प्रियंका जो है अंकित के साथ आएगी। अरे अंकित तो पहले से ही जुनूनियत में है, तो फिर प्रियंका के साथ कैसे प्रोजेक्ट में नज़र आ सकते हैं। हाँ, इन फ्यूचर में म्यूज़िक वीडियो वगैरह आपको देखने को मिल सकती है। ऐसे ही जब फहमान dharampatni में है तो वो सुंबुल के साथ कैसे नज़र आ सकते हैं। और बाकी अगर प्रोडक्शन एक्स्ट्रा और ज़्यादा जो है डबल पैकेज देकर बुलाएगा तो मुझे लगता है फहमान मना नहीं करेंगे, फहमान दौड़े चले आएंगे। तो ऐसे में फहमान जो है बॉलीवुड में उन्हें मौका मिल रहा था, छोटे रोल था, लेकिन एकता ने जैसे ही उन्हें डबल सैलरी का प्रॉमिस किया और डबल सैलरी का ऑफर उनके सामने रखा तो उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। तो मैंने उसी बात पे कहा है कि अगर उन्हें उससे भी बड़ा पैकेज मिलेगा तो वो dharampatni को छोड़ देंगे। तो ऐसे में dharampatni अगर स्लॉट चेंज हो रही है, न्यूज़ आ रही है, तो Fahmaan Khan के पॉइंट कम होंगे, कम होंगे, पॉपुलरिटी कम होगी, प्रोजेक्ट कम आएंगे और फिर उनका आगे प्रोजेक्ट मिलने में कहीं ना कहीं काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ेगा। तो यदि आपके Fahmaan Khan फेवरेट हैं तो watch on TV with that. बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।